इस दरिया ने मछलियों से ज़्यादा खून और खंजर देखे हैं, शायद इसलिए इसे लाल समंदर कहते हैं। अब दोस्तों इस डायलॉग के अंत में शुरू होता है devara मूवी का ऑफिशियल फर्स्ट ग्लिम्स, जो कि निकलकर सामने आ चुका है। बता दें दोस्तों अभी सिर्फ पाँच मिनट ही हुए हैं devara मूवी के फर्स्ट ग्लिम्स को ऑफिशियल आए हुए, जो कि टी सीरीज के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर एक मिनट और बीस सेकेंड का आता है। सबसे शुरू में देखने को हमें मिलता है you never touch the sea, यानी कि आप समुद्र को छी नहीं सकते हैं, समुद्र को टच नहीं कर सकते हैं। इसके बाद हमें कुछ कुछ पायरेट्स ऑफ द कैरेबियन का फील आता है, क्योंकि हमें समुद्री जहाज दिखाया जाता है। समुद्री जहाज में जूनियर ntr यानी कि devara बैठे हुए दिखाए जाते हैं, उनके साथ रस्सी डालकर बहुत सारे लोग ऊपर चढ़ने की कोशिश करते हैं। फिर एक बॉक्स दिखाया जाता है, सभी के हाथ में खंजर दिखाया जाता है। इन शॉर्ट अगर इस टीजर को, इस ग्लिम्स को एक वर्ड में एक्सप्लेन करूं तो मास्टरपीस ये devara का हमें ग्लिम्स दिखाया गया है। अब एक मिनट बीस सेकंड में सिनेमैटोग्राफिक्स बहुत अच्छी है। हल्के से मैं कहूंगा कि जो कलर ग्रेडिंग है वो एकदम ही ब्लैक ब्लैक दिखाई गई है। इन्होंने दिन का उजाला बिल्कुल नहीं दिखाया गया है, लेकिन जो समुद्र दिखाया गया है वो पूरा का पूरी तरह से हमें लाल कलर में दिखाया गया है। उस समुद्र में हमें पानी से ज्यादा खून देखने को मिल रहा है, जबकि कहा भी जा रहा है कि इस समुद्र ने मछलियों से ज्यादा खून और खंजर देखे हैं। मतलब जो devara मूवी होने वाली है जूनियर ntr की नेक्स्ट मूवी, एकदम ही खून खच्चर वाली होने वाली है, पूरी की पूरी ब्लड वाली यहाँ पर हमें मूवी देखने को मिलने वाली है। अब दोस्तों आप बताइए, आपने अभी तक devara का ऑफिशियल फर्स्ट ग्लिम्स देखा है कि नहीं? अगर नहीं देखा है तो अभी के अभी टी सीरीज पर जाइए और उनके चैनल पर जाकर devara का ऑफिशियल ग्लिम्स देखिए। आप भी devara का ग्लिम्स देखने के बाद होश में नहीं रहने वाले हैं। बता दें ऑफिशियल जो मूवी है वो पांच अप्रैल दो हज़ार चौबीस को रिलीज होगी और उसके पहले दो तीन ग्लिम्स आएंगे, टीजर ट्रेलर devara के सॉन्ग्स आएंगे, जो कि पूरी तरह से सोशल मीडिया पर छाने वाले हैं। अब आप बताइए आपको devara का ग्लिम्स कैसा लगा है, हमें कमेंट में जरूर बताइए। साथ ही मूवीज से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करके रखिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Filmy4ever को।